नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Ayur Science में। तो आज की वीडियो थोड़ी अलग होने वाली है, क्योंकि आज हम आयुर्वेदिक औषधियों की नहीं बल्कि एक herbal lemon tea की बात करने वाले हैं। Herbal lemon tea? जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। ये herbal lemon tea इसलिए है क्योंकि ये त्रिफला, Tulsi, Pipali इत्यादि समेत नौ अन्य आयुर्वेदिक औषधियों से मिलकर के बनी हुई है। अगर हम बात करें इसकी पैकेजिंग की तो ये Sneh all in one herbal lemon tea है। मीन्स ये एक कंपनी है all in one, जो कि एक herbal lemon tea यानी कि इसका निर्माण करती है। और इसकी सबसे अच्छी बात पता है क्या, कि ये प्री मिक्स है विथ sulphurless sugar. ये जो पैकेट मेरे पास है इसमें आपको टी पाउचेस मिलेंगे टोटल ट्वेंटी फाइव कप्स, ठीक है, जिनमें कि हर पाउच जो है वो टेन ग्राम कंटेन रखता है और इसमें आपको ट्वेंटी फाइव पाउचेस मिलेंगे, वो भी वन हंड्रेड एट्टी रुपीज़ में। लाइक टू फिफ्टी ग्राम्स मिल रहे हैं आपको वन हंड्रेड एट्टी रुपीज़ में। यस, तो आइए खोल के देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या और किस तरह के सैशे हैं। एक्चुअली ये एक यूज्ड पैकेट है, इसको मैं करीब एक डेढ़ साल से मैं पी रही हूँ और ये पैकेट मेरे पास पुराना रखा हुआ था, तो इसमें अभी करीब मुझे पाँच से छः पैकेट बचे हुए हैं, जबकि मेरे पास अभी एक नया पैकेट भी है। ऐसी इसकी टैग लाइन है ना, टेस्ट ऐसा कि लव हो जाए। सच में अगर आप इसे टेस्ट करके देखेंगे तो आप ज़रूर इस बात पे यकीन रखेंगे। इसके अंदर कुछ इस तरह के पैकेट्स मिलेंगे आपको, जिसमें आगे और पीछे इसके Ingredients और इन सब के बारे में लिखा हुआ है। तो बिना किसी देर के अब शुरू करते हैं इस टी को बनाना। तो बनाने के लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले एक कप पानी उसको अच्छे तरह से गर्म करना है, मतलब ल्यूकवार्म करना है। याद रखिए इस पाउडर को आपको कभी भी बॉयल नहीं करना है, कभी भी मिक्स करने के बाद उसको हीट नहीं करना है। इसको बनाने के लिए आपको सबसे पहले पानी गर्म कर लेना है, एकदम हॉट वाटर लेना है। और हाँ, बॉटम में जो हर्ब पार्टिकल्स रह जाते हैं ना, उसको भी आपको कंज्यूम करना है for your better digestion and metabolism वगैरह। तो हाँ, सबसे पहले आपको एक ग्लास में गर्म पानी उसको डाल लेना है। पाउच के हिसाब से आप करीब एक कप पानी इसमें डाल सकते हैं। उसके बाद आपने एक पाउच लेना है, उसे कट करके थोड़ा सा शेक करके इसको वापस से पानी में मिक्स कर लेना है, ठीक है। और बस दुनिया की सबसे सिंपलेस्ट रेसिपी तैयार है। आपको इसमें कुछ भी नहीं करना है, लाइक सीरियसली कुछ भी नहीं करना है। गर्म पानी लेना है, एक पैकेट को फाड़ना है, उसे मिलाना है और कुछ इस तरह से हिला लेना है। और आप जब इसका एक सिप टेस्ट करेंगे ना, तो ट्रस्ट मी आपको भी टेस्ट ऐसा जो लव हो जाए।
अगर आप मुझसे मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस पूछेंगे तो मैं तो यही कहूँगी कि मैं कोई एक lemon tea या ग्रीन टी की फ़ैन नहीं हूँ। बिकॉज़ उन सब का टेस्ट ना बहुत ज़्यादा वियर्ड होता है, वो मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। बट जब मैंने ये टी ट्राई की तो इसका टेस्ट ना सच में मतलब when you will taste you will define. इसकी सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि इसमें शुगर के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है और जो शुगर यूज़ भी है वो sulphurless sugar है। दैट मीन्स वो आपको डायबिटिक लोग हों या फिर कोई भी हो, वो उसे आराम से अगर आप डाइ डाइटिंग कर रहे हैं, अगर आप लाइक फ़िटनेस फ्रीक हैं, शुगर इनटेक अवॉइड करते हैं, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अगर बात करते हैं इसके Ingredients की, तो इसके ईच टेन ग्राम में हरण, Baheda, Amla, मेरी आयुर्वेदा फैमिली जानती होगी, इसको त्रिफला भी कहते हैं, Pipali, Tulsi, अजमोदा इत्यादि समेत करीब नौ या दस औषधियाँ ऐसी हैं जो कि इसमें मिलाई गई हैं। ये सारी औषधियाँ जो हैं Gastric और obesity के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसका यूज़ करने से Gastric और stomach related problems, stress relief, detox, obesity मतलब मोटापा, vitality, immunity, blood cholesterol level control में रहता है। इसके Ingredients में हरण, जिसे हम आम भाषा में हरीतकी भी कहते हैं, वो डाइजेशन के लिए और उदर रोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसमें त्रिफला यानी कि आंवला, Baheda और हरण, इन तीनों फलों के चूर्ण का मिश्रण, जिसे कि हम त्रिफला के नाम से जानते हैं, यह भी मौजूद है, जिसे कि आयुर्वेद में एक महा औषधि की संज्ञा दी गई है। अगर आप बढ़ते वजन और मोटापे से परेशान हैं और इसे जल्दी से जल्दी निजात पाना चाहते हैं तो त्रिफला आपके लिए एक कारगर औषधि हो सकती है। आयुर्वेद के अनुसार त्रिफला में ऐसे गुण हैं जो पाचन शक्ति को बढ़ाने में और वजन को कम करने के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक हैं। आजकल गलत खान पान और अनियमित रहन सहन की वजह से पेट में होने वाली अन्य समस्याएं, कब्ज, एसिडिटी, हाइपर एसिडिटी समेत सभी रोगों से आराम दिलाता है। इसमें मौजूद Tulsi एंटीऑक्सीडेंट का काम करती है, स्ट्रेस को रिलीज़ करती है, detox का काम करती है और cold, sore throat, fever जैसी बीमारियों में भी लाभ देती है। इसके अतिरिक्त Pipali मोटापे और कोलेस्ट्रॉल को कम करके लिवर टॉनिक का काम करती है, बॉडी को detox करती है और हमारे शरीर की immunity यानी कि व्याधि क्षमत्व को बढ़ाती है। इन सभी के अतिरिक्त इसका एक और महत्वपूर्ण कार्य है जो कि है वाइटैलिटी अर्थात वीर्य में वर्धन करना।
Ginger यानी अदरक वात और कफ को कंट्रोल में करता है, एलर्जिक रिएक्शंस को कम करता है और हमारे ब्लड को प्योरीफाई करता है। इसके अतिरिक्त Tea Extracts जो कि एंटीऑक्सीडेंट्स का काम करते हैं और बहुत ही कम मात्रा में कैफीन को प्रोड्यूस करते हैं। तो इन सभी आयुर्वेदिक औषधियों के कारण यह herbal lemon tea बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर बात करें इसके न्यूट्रिशनल फैक्ट्स की, तो इसमें बहुत कम मात्रा में किलो कैलोरीज़ हैं, ऑलमोस्ट ज़ीरो फैट और कोलेस्ट्रॉल हैं और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और इजी वे है आपकी नॉर्मल चाय को डिच करने का। इसका सेवन आप सुबह, दोपहर, शाम, रात किसी भी टाइम कर सकते हैं। Lemon tea को आप दिन भर में लगभग दो से तीन कप की मात्रा में सेवन कर सकते हैं। वज़न घटाने के लिए, एंटीबैक्टीरियल, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में रखने के लिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए, स्लो एजिंग के लिए, कॉमन कोल्ड और फ्लू के उपचार में, एंटी कैंसरस गुण में और त्वचा के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। सो गाइस, ये था आज की वीडियो के बारे में। ये वीडियो कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, ये जस्ट मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है, एक पर्सनल थॉट है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करने की सोची। आई होप आप सभी को आज की वीडियो पसंद आई होगी। सो, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.